OTT प्लाटफॉर्म मेक मनी पर बड़े बैनर की फिल्मे कैसे हो रही है रिलीज? क्या धूम मचाने वाली है धूम 4? कौन होने वाला है धूम 4 का विलन? धूम मचा ले धूम ये टाइटल ट्राक तो आपको याद ही होगा जो धूम फ्रेंचाइस का है जिसके अब तक तीन पार्ट बन चुके हैं और तीनों पार्ट ब्लॉग बिस्टर साबित हुए हैं इस फिल्म का लास पार्ट यानि धूम 3 दोहजारतेरह में आई थी और अब तक की धूम सीरीज में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी ये श्राज फिल्म की सबसे सफल फ्रेंचाइज में से है धूम फ्रेंचाइज जिसकी पहली फिल्म 2004 में आई थी जिसके बाद इस फिल्म का सीकुल यानि की धूम 2 बनाई थी इन दोनों फिल्मों को ब्लॉग बस्टर साबित होने के बाद 2013 में फिर इसका तीसरा भाग परदे पर देखने को मिला यानि की धूम 3 जिसमें अभिनेता आमिर खान जी ने डबल रोल निबाया था और इनकी हीरोईन थी अभिनेतरी केटरीना कैफ अब खबर सामने आई है कि इस फिल्म के अगले पार्ट पर भी तैयारियां चल रही है जी हाँ दोस्तों सही सुना आपने ये श्राज फिल्म जल्द ही अपनी दूम फ्रेंचाइस का चौथा भाग यानि की दूम फोर्ड लेकर आ रहा है और इस बार इस फिल्म को दूम री लोड़िड नाम दिया जाएगा दूम श्रंखला हमेशा अपने दर्शकों को आकरशित करने में कामियाब रही है मताधिकार सिर्फ बड़ा बहतर और प्रत्य अगली कड़ी के साथ मिलता है किया जबकि फिल्म के नायक अभिशेग बच्चन और उद्य चोपड़ा एक ही है ये खल नायक है जो बार बार आश्चरे चकित कर देते हैं तो अब जब शंकला की एक चाथी फिल्म पाइपलाइन में हैं कंगना रनौत ने सिल्वर स्क्रीन पर और उससे दूर खुद को एक बहुत मजबूत और रायवाली अभिनेत्रा के रूप में स्थापित किया है कुईन और तनौ वेट्समनौ रिटरंस जैसे फिल्मों में उनका अभिने उनके टालेंट के बारे में बोलता है अभिनेत्री को क्रिश्थ्री में उनके ग्रे किरदार के लिए भी सहारा गया था कंगना दूम फोर की टीम के लिए एक बहतरीन चोईस हो सकती है इस फिल्म के साथ कंगना उन्बारी क्यों का पता लगा सकती है जो हर दूम गर्ल की खासियत है ग्लामर फिल्म उद्योग की प्रेरक शक्ती है और कौन है सनी लियोन से बहतर मनुरंजन का मंत्र अडल फिल्म स्टार आक्ट्रिस ने इंडास्ट्री में अपने लिए जगा बनाई है खलनायक के रूप में एक महीला होने से फिल्म के आश्चर्य तत्व में इजाफा होगा अबिनेत्री निश्चित रूप से दूमचार के कलाकारों के लिए एक अच्छा जोड देंगी इसके अलावा एक बार के लिए जै दिक्षित और अलिफ फिल्म में पीछा करने के लिए कुछ आश्चर रचकित कर सकते हैं जब देश कोरोना वाइरस प्रकोब द्वारा लगाए गए लॉकडाउन में चला गया तो सभी प्रमुक उध्योगों को एक बड़ी आसा फलता का सामना करना पड़ा लेकिन जैसे जैसे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई हमने देखा कि वेफसाय संचालन फिर से शुरू हो गया और दीरे दीरे पूरे नए प्रोटोकॉल के साथ वापिस ट्रैक पर आ रहा है जब फिल्म और टीवी उध्योगों की बात करें तो महरा सरकार और इंडियन मोशन पिच्चिस प्रोडाक्शन असोसियेशन जैसे निकाष शूटिंग शुरू करने के लिए शर्टों पर बात चीत कर रहे हैं हाली में आई एम पी पी ए ने राज जैसरकार के दिशा निर्देशकों के खिलाफ बॉंबे हाई कोट का दरवाजा खटखटाया जिसमें अभी नेताओ तकनीशियनों और अन्यवक्तियों को पैसट या उससे अधिक आई उवर्क के होने पर काम में भाग लेने से रोग द किया गया है कोविट के बाद की दुनिया में शूटिंग के अलावा हम हर दूसरे सब्ता में नए फिल्मों को ऑनलाइन देख रहे हैं अमिताब बच्चन और आईशमान खुराना स्टार कुलाबो सिताबो और विद्याबालन की शाकुंतला देवी जैसे बड़े बजट व क्या लोग सिनिमा हॉलो में घूमेंगे फिल्म निर्माताओ को स्ट्रॉगलिंग प्लाटफॉर्म पर फिल्मों का प्रदशन करने के लिए मजबूर किया गया है इसमें कोई शक्की बात नहीं कि फिल्म में आक्शन तो देखने को मिलेगा ही फिल्म के डिरेक्टर का कहना ह है कि फिल्म के निर्देशक ये भी चाहते हैं कि फिल्म में चोर के किरदार में अभी नेता अक्शे कुमार भी नजर आएं तो दोस्तो अभी तक के लिए कुछ कन्फरम नहीं हो पाया है कि आखिर कौन से अभी नेता नजर आने वाले हैं शातिर चोर के किरदार में मुवी की आगे डीटेल जानने के लिए अगली वीडियो का वेट करें और बॉलिगराज स्टूडियो से जुड़े रहिए